हेलो दोस्तों, तो यहाँ पे हम Suzuki Gixxer SF 250 model का टेस्ट राइड करेंगे और देखते हैं कैसा इसमें आपको परफॉर्मेंस मिलता है। तो गाड़ी दिखने में काफ़ी अच्छी लगती है और सुजुकी का जो SF model आता है स्पेशली अगर आप देखेंगे फुली फेड वर्जन है और दिखने में काफ़ी अच्छी लगती है। सबसे पहले प्राइस की बात करें तो इसकी प्राइस 2,23,000 25,000 ऑन रोड पुणे पड़ती है। तो गाड़ी महंगी थोड़ी है लेकिन परफॉर्मेंस ओरिएंटेड गाड़ी आपको देखने के लिए मिल जाती है। इस बाइक में आपको डुअल चैनल ABS मिलता है और 250cc का इंजन मिलता है। इसकी मैक्सिमम पावर अराउंड 26.5 PS की है और maximum torque around 22.5 newton metres का है। तो पावर एंड परफॉर्मेंस अगर आप देखेंगे 250cc की कैटेगरी में सिर्फ ड्यूक का इससे ज़्यादा है, लेकिन इस गाड़ी का जो परफॉर्मेंस है काफ़ी अच्छा है। एग्जॉस्ट की बात करें तो आपको यहाँ पे डुअल बैरल एग्जॉस्ट मिल जाता है और डुअल डिस्क मिल जाता है। आगे का जो टायर आपको 110/70 सेक्शन का मिलता है, पीछे आपको 150/60 सेक्शन का टायर मिलता है। तो गाड़ी का परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा है। एक बार हम इसका टेस्ट राइड करेंगे तब आपको समझ आएगा। बाकी अगर आप इंडिकेटर्स देखें वो देखेंगे, इंडिकेटर्स आपको इसमें हेलोजन ही मिलते हैं, लेकिन आपको टेल लाइट LED मिल जाती है। और यहाँ पे आपको मैं इसकी फ्रंट की लाइट दिखा दूँ तो आपको फुल LED का सेटअप मिल जाता है। तो अगर आप नाइट के टाइम पे ट्रैवल करेंगे तो काफ़ी अच्छा आपको फोकस मिलेगा। बाकी सस्पेंशन इसमें आपको टेलीस्कोपिक मिल जाते हैं और पीछे आपको 7 स्टेप एडजस्टेबल सस्पेंशन मिल जाता है। ये मोनोशॉक आपको सस्पेंशन देखने के लिए मिल जाता है। हाँ, फ्यूल टैंक की बात करें तो उसमें आपको अराउंड 12 लीटर्स का फ्यूल टैंक मिलता है और सीट हाइट अराउंड आपकी इसकी 795 mm की है। तो सीट हाइट भी सही है, अगर आपकी हाइट कम है 512 है तब भी आप इसको आराम से चला सकते हैं। और इसमें अगर आप देखेंगे पहले के मॉडल के कंपैरिजन में इसमें अभी आपको क्लिप ऑन हैंडल बार मिलता है, तो उसके कंपैरिजन में आपका हाथ थोड़ा सा अंदर की ओर आ जाता है। बाकी पहले स्ट्रेट हैंडल बार मिलता था, उससे हाथ आपका थोड़ा आगे की तरफ जाता था। और इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मैं एक बार आपको दिखा देता हूँ। तो इसमें आपको जो है gear position indicator, trip meter, speedometer सब कुछ आपको डिजिटल मिल जाता है। तो ये सब इसमें सब चीज़ पुराने जैसे ही है। बाकी गाड़ी को भी हम टेस्ट राइड करेंगे और देखते हैं कि कैसा इसमें आपको परफॉर्मेंस मिल जाता है। तो प्राइस जैसे मैंने बताया आपको, इसकी प्राइस 2,25,000 के करीब इसकी ऑन रोड पुणे पड़ती है। तो सुजुकी के इंजन की अगर हम बात करें तो थोड़ा सा कहीं ना कहीं इसमें ऐसा लगता है कि इंजन खुला हुआ है, बट इसका जो है पावर और परफॉर्मेंस ऐसे ही है और इंजन की साउंड है वो ऐसे ही आती है। अगर आप BS4 comparison करेंगे या फिर BS6 से कंपेयर करेंगे तो ऑलमोस्ट गाड़ी का जो साउंड है थोड़ा सा ऐसा लगता है कि गाड़ी का इंजन काफ़ी ज़्यादा खुला हुआ है, बट ऐसा नहीं है। और 250 जो बाइक है इसका पावर काफ़ी ज़्यादा है, अभी आपको मैं दिखाता हूँ। और गाड़ी का जो सिटिंग कंफर्ट है काफ़ी अच्छा है, एकदम ऑलमोस्ट अपराइट हो जाता है।
तो गाड़ी का जो परफॉर्मेंस है काफ़ी अच्छा है। और सिटिंग कंफर्ट की बात करें तो अभी जो सिटिंग कंफर्ट है वो ऑलमोस्ट अपराइट हो गया है। अभी मैं आपको इसकी परफॉर्मेंस दिखाता हूँ। और ब्रेक की बात करें तो इसमें आपको डुअल चैनल ABS मिलता है, तो ब्रेकिंग अच्छी है इस बाइक की। और 6 स्पीड का गियर बॉक्स मिलता है, तो अगर आप हाई स्पीड में चलाएंगे तो आपको ज़्यादा मज़ा आएगा। बाकी सिटिंग कंफर्ट काफ़ी अच्छा है, एकदम ऑलमोस्ट अपराइट है। पहले अगर आपने देखा होगा तो सिंगल हैंडल था तो थोड़ा आपको झुकना पड़ता था, बट इसमें जो सिटिंग कंफर्ट है वो ऑलमोस्ट अपराइट है। 10 to 15 degree का आपका थोड़ा सा बेंड हो सकता है, बट मोस्टली जो है आपकी जो पीठ है वो ऑलमोस्ट सीधी रहती है। और सीट का कुशनिंग भी अच्छा है। और अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो थाई सपोर्ट काफ़ी अच्छा मिल जाता है। बाकी सुजुकी के इंजन की बात करें तो काफ़ी रिफाइंड रहता है और परफॉर्मेंस ओरिएंटेड इंजन रहता है। और अगर आप यहाँ पे दूसरी बाइक से कंपेयर करेंगे तो बाकी बाइक्स में क्या होता है, कभी आप चलाएंगे तो इंजन बंद होता है, ऑन होता है। स्पेशली जो बजाज और TVS की बाइक्स होती है उनमें आपको देखने के लिए मिलेगा। KTM की बाइक्स में भी मुझे कभी कभी ऐसा देखने के लिए मिला है, बट इसमें जो है गाड़ी का इंजन काफ़ी रिफाइंड है, काफ़ी स्मूथ है और इंजन कभी बंद नहीं होता है। और थ्रॉटल रिस्पॉन्स देखेंगे आप इस बाइक का तो एकदम लीनियर है, तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ है Suzuki Gixxer बाइक की। तो जैसा कि आप देख सकते हैं स्पीड आराम से इसकी 145 टू 150 किलोमीटर पर आवर की चले जाएगी, क्योंकि अभी मैं सिटी में चला रहा हूँ तो इतना चला नहीं सकता। बट आपने स्पीड देखा काफ़ी अच्छी है इस बाइक की। और डेफिनेटली अगर आप 250cc category में अगर कोई भी बाइक देख रहे हैं तो एक बार इसको चला के ज़रूर देखिएगा, क्योंकि परफॉर्मेंस ओरिएंटेड गाड़ी है और इंजन काफ़ी रिफाइंड है, सुजुकी का भरोसा है। और वाइब्रेशन आप देखेंगे तो 140 तक की स्पीड में भी आपको ज़ीरो वाइब्रेशन मिलते हैं। जैसा ये परफॉर्म करती है 60-70 किलोमीटर पर आवर की स्पीड में, वैसे ही आपको वाइब्रेशन मिलेंगे। और गियर शिफ्टिंग भी काफ़ी स्मूथ है। तो गाड़ी का परफॉर्मेंस मुझे काफ़ी अच्छा लगा। और अगर आप 2,25,000 की बजट में कोई गाड़ी देख रहे हैं 250cc category में, तो काफ़ी अच्छी वैल्यू फॉर मनी गाड़ी है। इंजन रिफाइनमेंट काफ़ी अच्छा है, ब्रेकिंग अच्छी है, डुअल चैनल ABS मिल जाता है और 6 स्पीड का गियर बॉक्स मिल जाता है। बाकी सुजुकी का भरोसा तो है ही है।
अगर आप R15 के कंपैरिजन में देखेंगे तो डेडिकेटेड राइडिंग पोजीशन मिलती है, बट यहाँ पे आपको एकदम अपराइट राइडिंग पोजीशन देखने के लिए मिलती है। तो ये सब Suzuki Gixxer SF 250 model पर एक टेस्ट राइड रिव्यू था। तो मेरे दोस्तों आज इतना ही। Thank you.